जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल की लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार। जब सत्ता में मौजूद ताकतवर व्यक्ति सवालों का जवाब देने से कतराए तो सवाल और आवाज दोनों को और बुलंद करना पड़ता है। नमस्कार, यही फलसफा है हमारे शो बोल के लब आजाद हैं तेरे का। और आज अपने इस पहले एपिसोड में मैं आपके साथ एक बहुत अहम और गंभीर खबर लेके आ रहा हूं। दोस्तों, खबर राजस्थान से है और मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि राजस्थान में हो क्या रहा है। जैसे कि आप जानते हैं कि राजस्थान में 7 दिसंबर को वोट डाले जा रहे हैं, मगर उससे एक दिन पहले क्या हो रहा है मैं आपको बता रहा हूं। एक दिन पहले 6 दिसंबर, यानी वो दिन जब बाबरी गिराया गया था। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि बीजेपी से जुड़े जो संगठन हैं, यानी कि विश्व हिंदू परिषद और बाकी तमाम जो हिंदुत्ववादी संगठन हैं, वो बड़े पैमाने पर शौर्य दिवस मनाने की कोशिश कर रहे हैं। और यह कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने टेम्पो को, यह कहा जाए अपने तेवरों को और भी ज्यादा तल्ख कर दिया है। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ यह हुआ, 7 तारीख को वोटिंग है और 6 तारीख को कई जगहों पर शौर्य दिवस मनाया जा रहा है। क्योंकि मुझे आपको यह बताने की जरूरत नहीं है कि Vasundhara Raje Scindia anti incumbency vote का सामना कर रही है। और यह भी कहा जा रहा है कई पोल्स में कि भारतीय जनता पार्टी राजस्थान हार सकती है। यही वजह है कि हिंदुत्ववादी संगठन जो हैं, बाबरी के उस सानिहा को, उस वक्फे को एक बार फिर पुरजोर तरीके से उठाने की कोशिश कर रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी की कहा जाए कि यह बौखलाहट हमें कई स्तरों पर दिखाई देती है। मिसाल नंबर 1, याद है आपको प्रधानमंत्री narendra modi ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि अगर, अगर राजस्थान में कांग्रेस जीत गई तो केंद्र के साथ उसका लगातार टकराव होता रहेगा। अब देखिए, इस बयान के मायने को आपको समझना होगा। यह बयान अपने आप में कहीं ना कहीं देश के संघीय ढांचे के खिलाफ है। ऐसे कई राज्य हैं जहां केंद्र में एक अन्य सरकार होती है और राज्य में एक अन्य सरकार, और अगर अलग-अलग पार्टियां होती हैं तो इसका मतलब नहीं कि यह टकराव होता रहे। तो प्रधानमंत्री का यह बयान जो है, इसका लहजा काफी हद तक ब्लैकमेल भरा है। तो भारतीय जनता पार्टी की बौखलाहट, उसकी डेस्परेशन यहां पर हमें साफ तौर पर दिखाई देती है। मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि yogi adityanath ने, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने जो बयान दिया था दलितों पर, जिसमें उन्होंने हनुमान जी और दलितों को एक ही अपनी पंक्ति में दोनों का इस्तेमाल किया था, उसके भी मायने को समझिए।
हम सबका संकल्प बजरंगी संकल्प होना चाहिए, बजरंग बली का संकल्प। बजरंग बली हमारी भारतीय परंपरा में एक ऐसे लोक देवता हैं जो स्वयं वनवासी हैं, गिरवासी हैं, दलित हैं, वंचित हैं, सबको लेकर के सभी पूरे भारतीय समुदाय को उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक सबको जोड़ने का कार्य बजरंग बली करते हैं और इसलिए बजरंग बली का संकल्प होना चाहिए।
मैं आपको बताना चाहूँगा कि राजस्थान में कुल 34 सीटें हैं जो कि रिजर्व्ड हैं एससी एसटी के लिए, और पिछली बार 32 सीटों में यानी कि साल 2013 में 32 सीटों पर बीजेपी ने जीत हासिल की थी। इस बार यह कहा जा रहा है कि दलितों में भारतीय जनता पार्टी को लेकर आक्रोश है। दोस्तों, यही वजह है कि दलित और हनुमान को एक ही पंक्ति में इस्तेमाल किया गया, क्योंकि आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जब भी फेल होने लगती है, जब भी असफल होने लगती है, तो अचानक मजहब को ले आती है। और यही वजह है कि दलितों को कहीं ना कहीं हनुमान से जोड़ने की कोशिश की जा रही है। तो इसके पीछे की सियासत को आपको समझना चाहिए। यह बस जिसे कहते हैं ना, एक बयान नहीं है, यह कोई शिगुफा नहीं है जो छोड़ दिया गया है, इसके पीछे भी एक सियासत है। क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि दलितों को लेकर राजस्थान में हालात बहुत ही बदतर बने हुए हैं। मसलन साल 2014 में 6735 अपराध हुए थे दलितों के खिलाफ। 2015 में यह आंकड़ा था 5911 और 2016 में यह आंकड़ा था 5134। दलितों पर दमन के तमाम मामले हैं। इसके अलावा कुछ और घटनाएँ भी हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। मई 2015 में मेघवाल दलितों और जाटों के बीच टकराव हुआ, जिसमें एक व्यक्ति मारा गया था। उस वक्त पुलिस ने दलितों को दोषी ठहराया था, जिसे दलित सिरे से खारिज करते रहे। प्रतिक्रिया स्वरूप जाटों ने दलितों पर हमला किया और दो दलित मारे गए थे। इस घटना को लेकर दलितों में जबरदस्त आक्रोश था। इसके बाद 2016 बीकानेर जिले की 17 साल की एक दलित छात्रा डेल्टा मेघवाल की लाश उसके स्कूल के वाटर टैंक से मिली। आधिकारिक तौर पर यह कहा गया कि उसका बलात्कार हुआ और फिर उसने आत्महत्या कर ली, मगर उसके रिश्तेदारों और मानवाधिकार संगठनों ने यह कहा कि एक शिक्षक ने पहले उसका बलात्कार किया और उसके बाद उसे मौत के घाट उतार दिया।
लगातार मानवाधिकार संगठन और दलित संगठन सीबीआई की जांच की मांग करते रहे, मगर वसुंधरा राजे सिंधिया ने इसे सिरे से खारिज कर दिया। तो ये तमाम घटनाएं हैं जिसके चलते जबरदस्त आक्रोश है दलितों में, और यही वजह है कि हनुमान और दलितों को कहीं ना कहीं एक साथ इस्तेमाल किया गया है। मैं आपको एक और चीज यहां बताना चाहूंगा। मैंने शुरुआत में जिक्र किया था शौर्य दिवस का। क्या वजह है कि इस बार शौर्य दिवस का जो तापमान है उसे बढ़ाया जा रहा है? दोस्तों, होता क्या है, इन दो जिलों पर आप ध्यान रखिए, पाली और राजसमंद। पाली में हर 6 दिसंबर को कवि सम्मेलन होता है शौर्य दिवस के मौके पर, और यह कवि सम्मेलन मुस्लिम बाहुल इलाकों के पास होता है। मकसद यह होता है कि भड़काऊ कविताएं कही जाएं जिससे एक प्रतिक्रिया वहां से हो। इस बार वो कवि सम्मेलन आयोजित करने का आदेश जानबूझकर नहीं दिया गया है, क्योंकि इंटेलिजेंस ब्यूरो को यह खबर मिल रही है कि हालात जो हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल हो सकते हैं। यही नहीं, मैं आपको बताना चाहूंगा कि पाली में पिछले 20 सालों से भारतीय जनता पार्टी जीतती आ रही है और इस बार उसकी हालत बहुत कमजोर है और पिछले कुछ अरसे से लगातार तापमान बढ़ाने की कोशिश की जा रही थी। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जैतरण में हाल ही के कुछ महीनों पहले सांप्रदायिक टकराव भी हुआ था और जैतरण वो जिला है जहां पर काफी हद तक, अ, बांग्ला पृष्ठभूमि के मुसलमान बहुत सक्रिय हैं। तो ये बहुत ही सेंसिटिव इलाका है और ये तमाम मुद्दों की पृष्ठभूमि में हालात यहां बहुत संवेदनशील हो जाते हैं और अगर आप शौर्य दिवस मनाते हैं ऐसी जगह में तो हालात में तनाव हो सकता है और इसका पूरा असर जो है पूरे राजस्थान पर पड़ सकता है। और पाली के साथ ही जुड़ा हुआ है राजसमंद। राजसमंद वही जगह है जहां शंभुनाथ रेगर नाम के शख्स ने एक बांग्ला भाषी श्रमिक को जिंदा जला दिया था। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी में डेस्पिरेशन दिखाई दे रही है, बौखलाहट भी है, हालात तनावपूर्ण हैं और मुझे लग रहा है कि 6 तारीख जो है बहुत अहम साबित होने वाली है 7 तारीख को होने वाले मतदान की पृष्ठभूमि में। तो यह था बोल की लब आज़ाद हैं तेरे का पहला एपिसोड। इसी तरह मैं आपके साथ हफ्ते में जुड़ता रहूंगा अलग-अलग मुद्दों के साथ, उन मुद्दों के साथ जिसका सीधा ताल्लुक आपके साथ है, क्योंकि जब सत्ता में बैठा ताकतवर व्यक्ति आपके सवालों का जवाब नहीं दे तो आवाज को और बुलंद कीजिए।